नमस् नमस्कार सर, मेरा नाम raju है। कुछ लोग फ़ोन करते हैं कि Switch किया था, Redeem किया था, तो Redeem करने के बाद पैसा क्यों कट रहा है, Switch करने के बाद SIP क्यों चल रहा है। तो इसको समझिए, जब आप SIP करते हैं, पाँच पाँच हज़ार रुपया का पर मंथ करते हैं और आपने पैसा Switch किया, चार लाख रुपया आपका एक्यूमुलेट हो गया। जब आप Switch करते हैं तो वो पैसा जो जमा हुआ है वो Switch हो गया, लेकिन जो SIP चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, वो बैंक के पास बैंक मैंडेट रजिस्टर्ड है और वो हर महीना कटता ही रहेगा जब तक उस बैंक मैंडेट को, बैंक को आप इंस्ट्रक्शन नहीं देते हैं कि स्टॉप कर दो SIP, तब तक वो स्टॉप नहीं होता है। आपने ये सोचा Switch कर लिया पैसे को, Switch हो गया, लेकिन ये SIP जो आपका कंटिन्यू चल रहा है इसको स्टॉप करना पड़ेगा। तो दो Action करना पड़ेगा। जब आपने पैसा निकाला और ये चाहते हैं कि अगला पैसा ना कटे, तो बैंक मैंडेट जो रजिस्टर्ड है वहाँ पे SIP स्टॉप के ऑप्शन में जाके उसको जब स्टॉप करेंगे तो बैंक को इंस्ट्रक्शन जाता है कि इन्वेस्टर नहीं चाहते हैं कि उनका अगले महीना से पैसा कटे। ठीक उसी तरह से ये तो Switch का बात हुआ। जब आप Redeem करते हैं, पैसा निकालते हैं, Switch मतलब क्या हुआ, चार लाख रुपया एक फंड से दूसरे फंड में करना चाहते हैं। आप एसबीआई कॉन्ट्रा में चला रहे थे, उस पैसे को एसबीआई मिड कैप में कर दिया, तो इसको Switch बोलते हैं। या मिड कैप को लार्ज कैप में, मल्टी कैप में आपने Switch कर दिया, इसको Switch बोलते हैं। Switch किया लेकिन वो SIP कंटिन्यू रहेगा। चाहते हैं कि वो SIP कंटिन्यू ना हो, नए स्कीम में शुरू हो, तो पहले पुराने स्कीम में आपको बंद करना है और नए स्कीम में शुरू करना है, तो ही जैसा आप सोच रहे हैं वो एग्जीक्यूट हो पाएगा। अब दूसरा केस देखते हैं कि आपका पाँच पाँच हज़ार का SIP चल रहा था, चल रहा था, चल रहा था, चार लाख रुपया आपका एक्यूमुलेट हो गया। अब उस पैसे को आप Redeem करना चाहते हैं, आपने Redeem कर लिया और चाहते हैं कि अगले महीना से पैसा ना कटे, लेकिन पैसा कट जाता है। क्यों? क्योंकि आपको जानकारी नहीं है। यहाँ जो SIP चल रहा है, चल रहा है, चलते रहेगा, चलते रहेगा। क्यों? क्योंकि आपने बैंक में इंस्ट्रक्शन नहीं दिया है कि SIP स्टॉप हो जाए। तो जब आप Redeem करते हैं और चाहते हैं कि अगला पैसा ना कटे, तो आपको SIP स्टॉप करना है, तभी जाके अगले महीना से पैसा आपका नहीं कटेगा। जो लोग भी फोन करते हैं, काहे पैसा कटा, हम तो Redeem कर लिए थे, हम तो Switch कर लिए थे, पुराने वाले स्कीम में पैसा क्यों कट गया, तो इसको यही समझना है कि आपको SIP स्टॉप के ऑप्शन में जाके स्टॉप करना है। दो Action अलग अलग है तो दो Action अलग अलग आपको करना पड़ेगा। इसको एक उदाहरण से समझिए कि राम नाम का एक व्यक्ति है और दूसरा श्याम है। वो चाहते हैं कि पैसा मैं चार लाख रुपया Switch कर लूं या Redeem कर लूं, पर मेरा SIP चलता रहे, चलता रहे, चलता रहे। हमने इतना एक्यूमुलेट कर लिया है, हम इसको Redeem करके खर्च करते हैं, लेकिन मेरा SIP चलते रहे, तो ऐसा सोच सकते हैं कोई। लेकिन दूसरा श्याम और घनश्याम सोचते हैं कि मैं चार लाख रुपया निकालना भी चाहता हूं और फर्दर जो पैसा चल रहा है वो चलना नहीं चाहिए, तो इसके लिए आपको SIP स्टॉप में जाके स्टॉप इंस्ट्रक्शन देना है, तो ही पैसा नहीं कटेगा। नहीं स्टॉप करने का ऑप्शन देंगे तो कटेगा ही कटेगा। आपको इसी तरह mutual fund के बारे में और कुछ जानना है और यदि आप मुझे अपना एडवाइजर बनाना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कीजिए। आपको लिंक में जाके mutual fund का अकाउंट आप हमारे साथ डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you so much.